स्वागत है आपका Bharat Voice में। रविवार को मोरबी में जो हादसा हुआ, उसके बाद गुजरात के मोरबी में अब उस हादसे पर एक तमाशा हो रहा है। जी हाँ, जो तमाशा गुजरात के मोरबी में अब शुरू हुआ है, वो सच में पूरे देश को शर्मसार करने वाली है, परेशान करने वाली है। आधी रात को इस समय मरीजों का इलाज अस्पताल में नहीं हो रहा है, बल्कि अस्पताल को
देखिए, ये मोरबी का अस्पताल है। रात के साढ़े ग्यारह बजे हुए हैं। हमने देखा है कि किस तरीके से कई सारे पेशेंट जमीन में सोए हुए हैं और बेड चेंज किए जा रहे हैं। वाकई में सवाल उठाना लाजमी है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने से पहले की ये लगातार हो रही तैयारी है।
आज अभी रात को मोरबी के सिविल हॉस्पिटल में रंग रोगन किया जा रहा है, टाइल्स, नई टाइल्स लगाई जा रही हैं। क्यों? क्योंकि कल मोदी जी घायलों का हालचाल पूछने आ रहे हैं। ये मानव निर्मित त्रासदी हुई है मोरबी में। आज कई घरों में चूल्हे नहीं जले हैं, कुछ लोगों की लाशें भी नहीं मिली हैं अभी, लेकिन इवेंट में कोई कमी नहीं आनी चाहिए।
मरीजों के इलाज से ज्यादा इस बात पर ध्यान दिया जा रहा है कि कहीं अस्पताल में कोई कमी न रह जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे दिन सोमवार को यानी हादसे के अगले दिन गुजरात में अलग-अलग कार्यक्रमों में हिस्सा लेते रहे। देश भर में लोग सवाल उठाते रहे कि प्रधानमंत्री को कम से कम अपने कार्यक्रमों को रद्द कर देना चाहिए दो चार दिनों के लिए, क्योंकि गुजरात में चुनाव होने वाले हैं। इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी शायद एक भी कार्यक्रम को जो पहले से तय था उसको रद्द नहीं किया। अब जबरदस्त तरीके से देश में जब सवाल उठने लगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर, तब वो गुजरात के मोरबी जाने का उनका कार्यक्रम बना है।
आज कांग्रेस पार्टी ने अपनी यात्राएँ स्थगित की, मोदी जी ने अपना कोई इवेंट स्थगित करना उचित नहीं समझा। अरे इस गुजरात ने आपको कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दिया और आपने गुजरात को क्या दिया, कहाँ पहुँचा दिया गुजरात को? इतना ही संवेदनशीलता तो आप में हमें उम्मीद थी कि होगी कि एक तरफ जहाँ इतने लोग त्राही त्राही कर रहे हैं, रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, अपने लोगों को ढूंढ रहे हैं, लाशें ढूंढ रहे हैं, आप इसमें भी इवेंट करना चाहते हैं?
आधी रात को जब हम आपसे ये बात कर रहे हैं तो इस समय में अस्पताल में मरीजों के इलाज से ज़्यादा इस बात पर ध्यान दिया जा रहा है कि अस्पताल को कैसे ठीक किया जाए।
पीछे की जो असलियत है वो रात गई असलियत आज तक पर आपको लाइव दिखा रहे हैं। साढ़े ग्यारह बजे पेशेंट्स बेड पर हैं, ऊपर साफ सफाई चल रही है, तैयारियां की जा रही है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कल आने वाले हैं।
एक एक चीज़ को ठीक किया जा रहा है। देखिए वहाँ पर पानी का वाटर कूलर तक नहीं था, उसको लगाया गया। उसके बाद पंखों की साफ सफाई हो रही है, दीवार को रंग रोगन किया जा रहा है, टाइल्स लगाए जा रहे हैं, यानी बेड लगाए जा रहे हैं। किसी भी तरीके से मीडिया की नज़र न पड़ जाए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब अस्पताल में पहुंचे तो उस वक्त सब कुछ साफ सुथरा नजर आए। तो सोचिए गुजरात के विकास की हकीकत क्या है। सोशल मीडिया पर तमाम तरह की तस्वीरें वायरल हो रही है और लोग सवाल पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री के दौरे से अस्पताल को ठीक किया जा रहा है, लेकिन उसके पहले क्या 27 सालों में इन अस्पतालों को ठीक करने की जहमत सरकार ने नहीं उठाई? अब सोचिए, जिस गुजरात मॉडल की बदौलत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन गए, पूरे देश को बड़े-बड़े सपने दिखाते रहे, आज उस गुजरात मॉडल की हकीकत ये है कि वहाँ पर अस्पतालों में सही तरीके से पानी पीने की व्यवस्था नहीं थी, दीवार में सही तरीके के टाइल्स नहीं लगे हुए थे, अस्पताल की दीवारें सही नहीं दिख रही थी। और जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे का कार्यक्रम तय हुआ है तो जो प्रशासन है उसके हाथ पांव फूल गए हैं और वो किसी भी तरीके से इस कोशिश में लगे हैं कि जल्दी जल्दी अस्पताल में सब कुछ ठीक कर दिया जाए, नए तोशक लगा दिए जाएं, नए बिस्तर लगा दिए जाएं, नए नई नई मशीनें लगा दी जाएं, ताकि मीडिया की नज़र उस पर न पड़े, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नज़र उन तमाम कमियों और खामियों पर न पड़े। अब आप देखेंगे कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दौरा कर रहे हैं अस्पताल का, उस समय देखेंगे कि सब कुछ कितना व्यवस्थित तरीके से रहेगा, सब कुछ कितना साफ सुथरा रहेगा। लेकिन उसके पीछे की सच्चाई यही है कि पिछले 27 सालों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और पिछले 8 सालों से बीजेपी की सरकार, डबल इंजन की सरकार गुजरात में है। लेकिन गुजरात के मोरबी के सरकारी अस्पताल की हालत यह है कि वहाँ पर कोई भी व्यवस्था सही नहीं थी। यही वजह है कि अब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे की खबर आई तो उसके बाद से अस्पताल को ठीक करने के लिए तमाम तरह की कोशिशें आधी रात से शुरू हो गई। मरीजों को किस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, इन सब से इतर इस बात की कोशिश की जा रही है कि कहीं प्रधानमंत्री की नज़र किसी कमी पर न पड़ जाए। इस पूरे एपिसोड के बारे में आपकी जो राय है, अपनी राय हमें ज़रूर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।
हो क्या क्या है आपको? एक दिन आप बिना इवेंट के नहीं रह सकते, एक दिन आप बिना स्पॉटलाइट के नहीं रह सकते। क्या यह है गुजरात मॉडल, कॉस्मेटिक मॉडल, लीपा पोती मॉडल? क्या कहें इसको? अगर गुजरात का यह लीपा पोती मॉडल नहीं होता तो मोरबी में यह दुर्घटना भी नहीं होती।
प्रधानमंत्री जी, गांधी का ये प्रदेश है, संवेदना सबसे पहले आनी चाहिए थी। छोड़िए राजधर्म को, आपसे उम्मीद नहीं है हमें। संवेदना, थोड़ी सी संवेदना अगर होती तो इवेंट नहीं बनाते आप इसको। आपने आज भी अपने कार्यक्रम जारी रखे, कल एक और कार्यक्रम है, यह भी आपके लिए एक इवेंट है। कुछ तो सोचिए उन लोगों का जिनके घरों में चिराग नहीं जल रहे, जिनके घरों में चूल्हे नहीं जल रहे, जिनके यहां लाशें तक नहीं मिल रही, गमजदा लोग बैठे हुए हैं। आपको इवेंट की सूझी है।